Welcome to AnuRaj family kitchen. आज मैं लेके आई हूँ बहुत ही चटपटी और धमाकेदार रेसिपी जो बहुत ही झटपट बन जाती है, बहुत ही कम मसालों के साथ। तो आज बनाने वाली हूँ टमाटर की रेसिपी जो सबको बहुत पसंद है और बहुत ही चटपटी होती है और बहुत ही अच्छी लगती है। जब भी आपको कुछ बनाने का सब्जी ना मन हो या आपके घर में कुछ भी ना हो तो आप टमाटर की ये रेसिपी झटपट बनाइए और इसको खाइए। तो सबसे पहले हमने टमाटर ले लिया सात से आठ और इनको धो लिया है। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आएगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और यहाँ पर टमाटर को मैं दो हिस्सों में कट कर देती हूँ। उनका थोड़ा सा ऊपर का हिस्सा जो होता है ना उसको निकाल कर यहाँ मैं दो हिस्सों में, चाहे तो आप ऐसे कर लीजिए या उन्हें दो भाग में बीच से कट कर लीजिए या चाहे जिस तरीके से आप कट करना चाहें, मैं बस उनके दो पार्ट करने हैं इस तरीके से, चाहे आप गोल में कर लीजिए या लंबे में कर लीजिए। तो हम चले टमाटर दो भागों में कर लेते हैं और ये बहुत ही बढ़िया रेसिपी है जिसे देखते ही आप तुरंत उस दिन ज़रूर बनाएंगे, देखते ही आपका मुंह में पानी आ जाएगा। तो यहाँ पर मैंने देखिए सारे टमाटर को दो पार्ट में कर लिया है और यहाँ पर साथ में मैंने ले लिया है चार लहसुन की कलियाँ छिली हुई और चार हरी मिर्च ले ली है। बहुत ज़्यादा ना लहसुन भी नहीं लेना है और मिर्ची आप अपने अनुसार ले सकते हैं। तो उसके बाद मैंने साथ में यहाँ पर दो बड़ी प्याज ले ली हैं। तो प्याज को भी हम छील कर उनको छोटे छोटे टुकड़ों में, बिल्कुल बारीक बारीक छोटे छोटे टुकड़ों में उन्हें कट कर लेते हैं। तो चलिए यहाँ पर ले लेते हैं हम एक पैन या फिर तवा ले लेते हैं और उसके ऊपर मैं डाल दूँगी हल्का सा तेल। यहाँ पर यहाँ पर मैं खाली थोड़ा सा हल्का सा डालूंगी ताकि तवा ग्रीस हो जाए। उसके बाद हम ऊपर से ऑयल फिर उसमें डालेंगे। तो यहाँ पर मैं हल्का सा तेल डाल देती हूँ। ये बहुत ही जल्दी बन जाती है। जब जब आप इसको इस तवे पर डालेंगे ना तो जो बढ़िया सा इसमें खुशबू आएगी ना थोड़ी सी देर पकने के बाद, वो बहुत ही अच्छी आपको लगेगी। और जैसे ही थोड़ा सा तेल हो जाएगा तो हम सारे टमाटर को ऐसे ही इसमें डाल देंगे। और यहाँ पर जो हमने लहसुन और मिर्च रखा था उसको भी हम इसी बीच में जो तेल है ना उसमें हम डाल देंगे ताकि वो भी अच्छे से तल जाए, अच्छे से भून जाए इस तरीके से। और इस तरीके से भुने हुए तेल में लहसुन और मिर्च का स्वाद बहुत ही अच्छा आता है, उनसे खुशबू भी बहुत ही अच्छी आती है। तो यहाँ पर इस तरीके से हम सारे टमाटर को पलट के जितना कटा हुआ अंदर का हिस्सा है पहले हम उसको अंदर की तरफ रख ले देंगे और फिर से हम ऊपर से एक चम्मच तेल थोड़ा सा और डाल देंगे ताकि उनका छिलका भी बहुत ही आसानी से निकल जाए। वैसे भी ये गलने के बाद निकल जाए, लेकिन तेल डाल देंगे तो बिल्कुल ईजिली एक ही बार में छिलका निकल जाएगा और बहुत ही अच्छे से गल जाएंगे। और साथ में मैं बिल्कुल हल्का सा नमक डाल दूंगी ताकि बहुत ही अच्छी जल्दी गल जाए। और इसके बाद हम ढककर इनको थोड़ी देर के लिए एक साइड से पका लेंगे, बढ़िया से इनको ऊपर ढक देंगे ताकि इनकी खुशबू, जैसे कि आप आग वगैरह में भूनते हैं तो टमाटर की खुशबू बहुत ही अच्छी आती है और स्वाद भी उनका बहुत ही बढ़ जाता है। और ये देखिए यहाँ पर मैंने इनको पका लिया है थोड़ी देर, दो तीन मिनट, और उसके बाद यहाँ पर मैं उनको फिर से एक बार पलट लूँगी। आप चाहे तो उन्हें ऐसे ही थोड़ी देर और रख के बिल्कुल निकाल सकते या फिर उन्हें पलट लीजिए तो दोनों तरफ से बहुत ही बढ़िया हो जाती है। देखिए इनका छिलका कितना आसानी से देखिए अभी निकलने लगा है, लेकिन अभी हम इसको ये देखिए इस तरीके से पलट लेते हैं एक एक करके और फिर एक से दो मिनट के लिए इनको पलट के भी पका लेंगे और फिर हम इनको प्लेट पे निकाल लेंगे थोड़ी देर के लिए ताकि बिल्कुल हल्के से ठंडे हो जाए। तो यहाँ पर मैं भी थोड़ी देर इनको और पका लेती हूँ। और ये देखिए दो मिनट और इनको पकाने के बाद मैंने तवा हटा लिया है और ये अभी मैं इनको एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। थोड़ा सा ठंडा होने दोगे क्योंकि ये बहुत गर्म है। तो इनमें जो हमने लहसुन और हरी मिर्च डाली थी उसको भी मैं एक साइड में कर लेती हूँ। और इसके बाद इन टमाटर का हम छिलका निकाल लेंगे, बहुत ही आसानी से निकल जाते हैं। तो इनका सारे टमाटर का छिलका हम फटाफट से निकाल लेंगे और इन छिलकों को आप फेंके नहीं, जब भी कोई प्यूरी वगैरह बनाएं तो उसमें आप डाल दें, कुछ किसी भी ग्रे जब भी कोई सब्जी बनाए तो उसमें ये डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने सारे छिलके भी निकाल लिए हैं। तो ये जो हमने लहसुन और मिर्च डाला था उनको हम हाथों से क्रश कर लेंगे या फिर आपके पास खलबट्टा वगैरह है तो आप उनमें इनको पीसिएगा मत, उनको बढ़िया कूट लेंगे। और साथ में टमाटर को भी हम अच्छे से हाथों से या फिर मैसर हो आपके पास या कोई कटोरी वगैरह, उससे आप बढ़िया से मैश कर लीजिए। देखिए हम आप यहाँ पर मैंने टमाटर लहसुन मिर्च सबको अच्छे से मैश कर लिया है और लहसुन मिर्च को मैं इसी में ऐड कर देती हूँ। और साथ में एक से दो मैं हरी मिर्च बिल्कुल बारीक बारीक काट के वो भी बढ़िया से इसको और चटपटा बनाने के लिए, क्योंकि जो हरी मिर्च का क्रंच होता है थोड़ा बढ़िया चटपटा आता है। और साथ में हमने जो हर प्याज काटा था बारीक वो डाल देते हैं और थोड़ा सा काला नमक और सफ़ेद नमक डाल देते हैं। उसके साथ धनिया की बहुत सारी पत्तियाँ बढ़िया एकदम फ्रेशनेस खुशबू स्वाद के लिए डाल देंगे। और साथ में यहाँ पर मैंने भुना हुआ जीरे का पाउडर डाल दिया है। और ये बहुत ही बढ़िया, ये देखिए हमारी टमाटर की चटनी बिल्कुल अलग तरीके से बहुत ही चटपटी स्वाद वाली बनकर तैयार हो गई है। और ये चटनी देखने में जितनी स्वादिष्ट लग रही है, खाने में उससे भी ज़्यादा और स्वादिष्ट, और इसमें जो खुशबू आती है ना बहुत ही बढ़िया होती है, क्योंकि जब मैंने फ्राई करते हैं इसे पैन पर डालकर या तवे पर तो बहुत ही बढ़िया लगती है। तो इसे आप पराठे, चावल, चाहे पूड़ी पराठा जिसके भी साथ खाएंगे ना, ये बहुत ही बढ़िया लगता है और बहुत ही झटपट बन भी जाता है। तो जब भी कोई सब्जी वगैरह ना हो, और यहाँ पर देखिए मैंने पराठों के साथ इसको सर्व करती हूँ। यहाँ पर साथ में मेरे पास बिल्कुल सूखे आलू की बिल्कुल बढ़िया सादी वाली भुजिया है, बढ़िया चटपटी से। और ये देखिए मैंने टमाटर की चटनी रख दी, साथ में ये मसाले वाले पराठे भी, सादे पराठे नहीं हैं, इनमें काफ़ी कुछ ऐड है। और साथ में थोड़ी सी मूली और थोड़ा सा अचार मैंने रख दिया है। ये कितनी बढ़िया बहुत ही टेस्टी थाली बनकर तैयार हुई। इस तरह की थाली अगर आपको मिल जाए तो आप बिना खाए उसको रह ही नहीं सकते और ये देखने के बाद बिना इसे बनाए आप बिल्कुल रह ही नहीं पाएंगे। तो जब तो इसे ज़रूर बनाइएगा और बताइएगा आपको कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।